छात्रों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel learn with RP पर। आज हम आपके सामने कक्षा दस के हिंदी काव्य रसखान जी द्वारा रचित सवैये शीर्षक का पद नंबर तीन लेकर के आ गए हैं। तो इस वीडियो में हम इस पद को बहुत ही विस्तृत तरीके से पढ़ेंगे। तो चलिए इसको हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं और आपको लाइन बाय लाइन करके अर्थ इसका समझाते हैं। धूरी भरे अति शोभित श्याम जू, तैसी बनी सिर सुंदर चोटी। खेलत खात फिरै अंगना पग, पैजनी बाजती पीरी कछोटी। वा छवि को रस खानी बिलोकत, वारत काम कला निधि कोटि। काग के भाग बड़े सजनी हरि, हाथ सो लई गयो माखन रोटी। काग के भाग बड़े सजनी हरि, हाथ सो ले गयो माखन रोटी। तो चलिए अब इसको अब हम लाइन बाय लाइन एक एक लाइन करके समझाते हैं। धूरी भरे, ध्यान से देखिएगा, धूरी भरे, धूरी भरे, धूरी का अर्थ है धूल, ठीक, धूल भरे मतलब भरे हुए या सने हुए, ठीक, धूल से सने हुए, अति मतलब अधिक, हम्म? धूल से सने हुए अधिक, शोभित मतलब शोभायमान हो रहे हैं, श्याम जो मतलब श्याम, ठीक। रसखान जी कहते हैं कि भगवान श्याम जब थे बचपन में तो वह धूल से सने हुए जब रहते थे तो अत्यंत शोभायमान हो रहे थे। धूल से सने हुए भगवान श्री राम अत्यंत शोभायमान हो रहे हैं। तैसी बनी सिर सुंदर चोटी, और उसी प्रकार उनके सिर पर बनी हुई चोटी भी क्या हो रही है, शोभायमान हो रही है, अर्थात बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में। धूल से सने हुए भगवान श्री कृष्ण देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं और उसी प्रकार उनके सिर पर जो सुंदर चोटी बनी हुई है वो भी बहुत अच्छी लग रही है। तो आइए अब अगली लाइन का भी देख लेते हैं। खेलत खात फिरै अंगना, पग पैजानी बाजत पीरी का छोटी। ध्यान से देखिएगा, खेलत खात, खेलत मतलब खेलते हुए, खात मतलब खाते हुए, फिरे मतलब घूमते हैं, अंगना मतलब आंगन में। भगवान श्री कृष्ण जो हैं वो खेल खेल रहे हैं और खा रहे हैं, खेल रहे हैं और साथ में खा भी रहे हैं। खेलते हुए और खाते हुए वो आंगन में बहुत ही मतलब फिरे मतलब घूम रहे हैं अपने घर के आंगन में, वो खेलते हुए और खाते हुए घूम रहे हैं। और उसी समय पग पैजन बाजत पीरी कछोटी, और उसी समय पग मतलब पैरों में, पैजन मतलब पायल, पैरों में जो पायल बंधी हुई है वो क्या हो रही है, बज रही है, ठीक। पैरों में जो पायल बंधी हुई है वो बज रही है। और पीरी कछोटी, और जो पीला कच्छा, पीरी मतलब पीला कच्छा, कछोटी का मतलब है कच्छा, और जो पीला कच्छा वो पहने हुए हैं वो भी बहुत सुशोभित हो रहा है, ठीक। तो आइए तीसरी लाइन का भी देख लेते हैं। वह छवि को रस खानी बिलोकत, वारत काम कला निधि कोटि, काग के भाग बड़े सजनी हरि, हाथ सो लई गयो माखन रोटी। ध्यान से देखिएगा, वह छवि को मतलब उस स्थिति को देख करके, उस छवि को देख करके, भगवान श्री कृष्ण के उस रूप को देख करके रसखान जी कहते हैं, रसखान बिलोकत मतलब रसखान जी भगवान श्री कृष्ण के उस रूप को देख करके वारत काम कला निधि कोटि, मतलब कि वारत मतलब न्यौछावर करते हैं, न्यौछावर करने को तैयार हैं। काम मतलब कामदेव की, कला मतलब कलाओं को, ठीक, कामदेव की कला, निधि मतलब कला के खजाने के, कोटि मतलब करोड़ों, ठीक। वो क्या कहते हैं कि उस स्थिति को देखकर मैं कामदेव की करोड़ों कलाओं को उस पर न्यौछावर करता हूँ। कहने का मतलब कि कामदेव भी उनके आगे फीका पड़ रहे हैं, जिनको सबसे सुंदर माना जाता है, लेकिन उस स्थिति में कामदेव भी उनके आगे फीका पड़ रहे हैं, क्योंकि उनको उनकी करोड़ों कलाओं को रसखान जी उनके सामने न्यौछावर करना चाहते हैं, ठीक। आइए अगली लाइन का। काग के भाग बड़े सजनी हरी, हाथे सो लई गयो माखन रोटी। और उसी समय क्या होता है कि एक कौवा आता है और भगवान श्री कृष्ण के हाथों से जो माखन और से चुपड़ी हुई जो रोटी थी उसको वो छुड़ा करके ले जाता है। तब उस समय में रसखान जी क्या कहते हैं कि उस कौवे का भाग कितना सजनी मतलब कितना अच्छा है, कितना अच्छा भाग है उस कौवे का कि जो हरी हाथ मतलब भगवान श्री कृष्ण के हाथों से लई गयो माखन रोटी, भगवान श्री कृष्ण के हाथों से जो माखन रोटी छुड़ा करके ले गया उस कौवे का भाग कितना अच्छा है, ठीक। तो एक बार इसकी सभी लाइनों का अर्थ फिर से आपको समझा देता हूँ। धूरी भरे अति शोभित श्याम जी तैसी बनी सिर सुंदर चोटी। रसखान जी कहते हैं कि धूल से सने हुए भगवान श्री कृष्ण अत्यंत शोभायमान हो रहे हैं और उसी प्रकार उनके सिर पर बनी सुंदर चोटी भी शोभायमान हो रही है। खेलत खात फिरें अंगना पग पैजन बाजत पीरी कछोटी। और क्या कहते हैं, खेलते हुए और खाते हुए वो आंगन में घूम रहे हैं और उसी समय में उनके पैरों में बंधी हुई पायल सुशोभित हो रही है और उनका जो पीला कच्छा है वो भी शोभायमान हो रहा है।
वा छवि को रस खानी बिलोकति वारत काम कला निधि कोटि। और उस छवि को देखकर रसखान जी कामदेव की करोड़ों कलाओं को न्यौछावर करने के लिए तैयार हैं। काग के भाग बड़े सजनी, हरि हाथ सो लई गयो माखन रोटी। और उस कौए का भाग कितना अच्छा है, उस कौए की किस्मत कितनी अच्छी है कि जो भगवान श्री कृष्ण के हाथों से माखन रोटी लेकर गया। तो उम्मीद है आपको आज ये बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में पद नंबर चार को लेकर।